हेलो एंड वेलकम दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। सो, आज का जो ये लेक्चर है ये हम शुरू करने जा रहे हैं Google Analytics का फुल कोर्स। फुल कोर्स का मतलब कहाँ से Google Analytics का अस्तित्व शुरू होता है और कहाँ पे जाके ये ख़त्म होगा या फिर कहाँ तक ये पहुँच चुका है, वो सारी की सारी चीज़ें अभी हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले कि Google Analytics एक्चुअल में है क्या, क्या ये गूगल का ही प्रोडक्ट है या कहीं और से आया था, और गूगल इसको क्यों यूज़ करता है, ये सारी की सारी चीज़ें हम रूट से लेके और टॉप तक हम अभी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि Google Analytics में जो है क्या-क्या चीज़ें होती हैं। ठीक है, तो Google Analytics को हम रीड करते हैं क्यों? क्योंकि हमें देखना होता है कि हमारी वेबसाइट की क्या प्रोग्रेस है, कितना उस पर ट्रैफिक आया और कितने ड्यूरेशन में, यानी कि कितना आपका टाइम था जिसमें आपने ट्रैफिक और प्रोग्रेस को रीड आउट करा। तो ये तीन की पिलर्स हो गए किसके, एनालिटिक्स के, जिसमें आपको प्रोग्रेस देखनी होती है कि ट्रैफिक सॉरी रेवेन्यू अप गया या डाउन गया। आपको ट्रैफिक देखना होता है कि आपकी वेबसाइट पे कितने ऑडियंस I थी। आपको टाइम मैनेज करना पड़ता है कि एक महीने के टाइम में कितने आए, एक वीक के टाइम में कितने आए। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप कहाँ से रीड आउट कर सकते हो, ये सारी की सारी चीज़ें आप रीड आउट कर सकते हो Google Analytics से। ठीक है, तो ये तो, तो हो गया एक बेसिक सा ओवरव्यू। ठीक है, तो इस ओवरव्यू के साथ जब आप रीड आउट करना शुरू करोगे Google Analytics के लिए, तो सबसे पहले आपको पता होना ज़रूरी है कि Google Analytics जो है वो उसका बर्थडे कब है। अगर उसका बर्थडे आपको पता है कि कब है तो आपको इजीली पता लग जाएगा कि उस जब से उसका बर्थ हुआ है तब से और आज तक उसमें क्या-क्या चेंजेस आए हैं। ठीक है, तो Google Analytics जो है वो गूगल का प्रोडक्ट है। दूसरा, web analytics उसका जो है टाइप ऑफ साइट है। तीसरा, analytics dot google dot com पे आप इसको एक्सेस कर सकते हो। चौथा, कमर्शियल यूज़ है इसका, रजिस्ट्रेशन इसके लिए करवाया गया है। लॉन्च कब हुआ? फोर्टीन्थ नवंबर 2005 को, यानी कि चिल्ड्रंस डे वाले दिन। और आज अप्रोक्स अप्रोक्स इसको 14 ईयर्स जो हो चुके हैं। करंट स्टेटस क्या है इसका? ये एक्टिव है। तो आपको यहाँ पे क्या चीज़ समझ आ रही होगी, आपको यहाँ पे ये समझ आ रहा होगा कि 2005 यानी कि 2005 में ये चीज़ शुरू हुई, web analytics शुरू हुआ। ठीक है, तो 2005 में जब web analytics शुरू हुआ है और 2000 के आसपास जब गूगल शुरू हुआ है, तो यानी कि उसके पाँच साल बाद ये नया प्रोडक्ट आया है गूगल के सर्च इंजन के बाद, सर्च इंजन के बाद Analytics का ये नया प्रोडक्ट आया, ठीक है। अब ये जो प्रोडक्ट है ये डेवलप किसने करा, इसके डेवलपमेंट के पीछे क्या गूगल का ही हाथ था या कोई थर्ड पार्टी कंपनी थी, तो वो चीज़ें भी हमें पता होना ज़रूरी है। तो 2005 से पहले भी क्या ये Google Analytics चलता था या नहीं चलता था, तो एक बार के लिए हम नेक्स्ट स्लाइड्स में वो सारी चीज़ें देखते हैं। तो आपको ये तो पता लग गया होगा कि गूगल का जो बर्थडे है वो कब है, वो है 14 नवंबर 2005। और सॉरी ये गूगल का बर्थडे नहीं, ये Google Analytics का बर्थडे है, ठीक है, इसको आपको याद रखना है। तो मूव करते हैं नेक्स्ट पे। सो Google Analytics जो था वो आपका एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप ट्रैक करते हो अपनी रिपोर्ट्स को, अपने ऑडियंस को और उस टाइम बाउंडेशन के अंदर जो आपने सेलेक्ट करा हुआ है, ठीक है। और गूगल का ये जो प्लेटफॉर्म है ये गूगल ने लॉन्च करा था 2005 के अंदर, ठीक है। तो यहाँ तक तो चीज़ें हमने लास्ट स्लाइड में पढ़ी हैं। अब एक नई चीज़ उसमें आई है कि आफ्टर अक्वायरिंग, यानी कि ये जो चीज़ है कि आफ्टर अक्वायरिंग अर्चिन, ठीक है। अब ये अर्चिन क्या है? सो, अर्चिन एक कंपनी है जो काफ़ी पुरानी है और मीन्स 2000 से पहले की चली हुई है। और उस कंपनी का काम क्या था, वो कंपनी जो है सबसे पहले जब स्टार्ट हुई थी तो एक वेब डेवलपमेंट कंपनी थी और उसी ने अपना जो है एनालिटिक्स का एक पोर्शन जो है वो शुरू किया था, यानी कि डेटा एनालिसिस के लिए ट्रैकिंग का। और ये जो कंपनी थी इसने ये जो शुरू किया था ये अलग से एक सॉफ्टवेयर शुरू करा था, ठीक है। तो आपको अलग से कंप्यूटर में इसको इंस्टॉल करना पड़ता था और उसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते थे, ठीक है। तो it means कि 2005 से पहले अर्चिन जो था वो एनालिटिक्स को ऑपरेट कर रहा था। गूगल ने अर्चिन को एक्वायर करा और अर्चिन को एक्वायर करने के बाद में उसने एक नया प्रोडक्ट अपने साथ ऐड कर लिया जो बाद में Google Analytics के नाम से पॉपुलर हुआ, यानी कि 2005 में उसका बर्थ हो गया Google Analytics के नाम से, या रीबर्थ कह सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीज़ें आपको समझ आ गई कि 2005 से पहले कौन ऑपरेट कर रहा था एनालिटिक्स को, अर्चिन। 2005 के बाद कौन ऑपरेट कर रहा है, गूगल। गूगल का जो नाम है वो एनालिटिक्स, Google Analytics जो पड़ा है वो 2005 के बाद पड़ा है और इस नाम में भी काफ़ी सारे चेंजेस आगे जाके आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पे मूव करते हैं। ये यहाँ पे एक चीज़ मत भूलिएगा, वो क्या है कि Google marketing platform ब्रांड, ये जो चीज़ है ना इसके अंडर ये आप Google Analytics या गूगल एडवर्ड्स वगैरह सब सारी चीज़ें पढ़ोगे।
ठीक है, तो नेक्स्ट जो है कि इसकी हिस्ट्री है, यानी कि 2005 से लेके और आपका 2020 में आज हम इसको रीड आउट कर रहे हैं, तो 2005 से लेके 2020 तक की जो टोटल हिस्ट्री है वो क्या है Google Analytics की। तो सो सबसे पहले हमने देखा था, एक बार के लिए हम ये देख लेते हैं कि अर्चिन जो थी वो क्या थी। अर्चिन एक सॉफ्टवेयर कॉरपोरेशन थी, ठीक है, बाद में जिसको रीनेम कर दिया गया एक्वायरिंग के बाद में Google Analytics के नाम से, ठीक है। और ये कब स्टैब्लिश हुई थी? ये दिसंबर टू थाउजेंड दिसंबर 1995 में एक वेब होस्टिंग कंपनी और डिज़ाइनिंग फर्म के नाम से आई थी। इसमें कौन कौन बंदे थे जिन्होंने इसको शुरू किया था? Scott Cosby, Brett Cosby, mall <clears throat> sorry Paul Muret and Jack Okun. ये चार बंदे हैं जिसने इस फर्म को शुरू करा था। अब इसके बाद में आपको ये चीज़ें समझ आ गई होगी कि 2005, ठीक है, और 1995, 1995 और 2005 के बीच में जो अराउंड 10 इयर्स का ड्यूरेशन था, उस 10 इयर्स में अर्चिन ने अच्छा खासा ग्रो करा, web analytics जो था वो शुरू करा और 2005 में उसने वो जो है वो सेल आउट कर दिया या एक्वायर कर लिया गया गूगल के द्वारा। तो ये इतनी सी हिस्ट्री आपको अर्चिन की पता होना ज़रूरी है, बंदों के नाम ज़रूरी नहीं है, कोई भी नहीं पूछेगा, ठीक है। तो चलिए अब शुरू करते हैं कि जो 16 इयर्स का जो इसकी हिस्ट्री है वो क्या है। सबसे पहले ये कि 2005 में अर्चिन ने सॉरी 2005 में अर्चिन ने एक्वायर कर लिया, अर्चिन को एक्वायर कर लिया गूगल ने। उसके बाद में एक नई चीज़ आई, वो क्या थी कि ये एक एडेप्टिव पाथ, मेजर मैप और ये जो कुछ बेसिक बेसिक सी टर्म थी उन सारी टर्म्स को ऐड करके, यानी कि adaptive path, whose product, measure map, ये तीन चीज़ें ऐड करके उसने एक नया रीडिज़ाइन का प्रोसेस शुरू करा। कब? 2006 के अंदर, यानी 2006 के अंदर में 2005 में एक्वायर करा, एक साल का ड्यूरेशन उसने देखा और इस एक साल के ड्यूरेशन के बाद में उसने क्या करा, 2006 में Google Analytics को रीडिज़ाइन करना शुरू कर दिया, यानी कि जो अर्चिन से उसको मिला था उसको उसने अपने हिसाब से मॉडिफाई करना शुरू कर दिया, ठीक है। अब उसके बाद में क्या हुआ, गूगल ने जो प्रोडक्ट था अर्चिन का उसको भी मीन्स सेल आउट करना शुरू रखा। ऐसा नहीं है कि उसने उस टाइम पे जो अर्चिन का प्रोडक्ट था उसको सेल आउट करना बंद कर दिया, नहीं, उसने रीडिज़ाइन का, यानी कि दो पैरेलल पाथ यहाँ पे शुरू हो गए, एक पैरेलल पाथ ये था, एक ये था। यहाँ पे उसने क्या करा कि जो ओल्ड सॉफ्टवेयर था उसकी सेल शुरू रखी, किसके थ्रू, जो वैल्यू एडेड रिसेलर्स थे, जो भी इसके वैल्यू एडेड रिसेलर्स थे उसके थ्रू इसने ये ओल्ड की जो है सेल शुरू रखी और साथ ही वो रीडिज़ाइन करते रहे किसको, Google Analytics को।
ठीक है, और 2012 के अंदर ये दोनों जो पाथ थे ये मर्ज होके और यहाँ पे आ गए, या ये कह सकते हो कि ये जो चीज़ थी ये बिल्कुल ही क्लोज कर दी गई और इसको कंटिन्यू कर लिया गया 2012 18 मार्च की। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज़ हम जो है वो पहले भी मैं बता चुका हूँ, शायद आपने ध्यान नहीं दिया होगा, मैंने कहा था कि अर्चिन web analytics सॉफ्टवेयर, तो it means कि ये कोई वेब सॉफ्टवेयर नहीं था, इसको आपको एडिशनली इंस्टॉल करना पड़ता था अपने सिस्टम में, then आप इसका यूज़ कर सकते थे। ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि जो अर्चिन का सॉफ्टवेयर था वेब एनालिटिक्स का और जो गूगल का google analytics है, उन दोनों में क्या डिफरेंस है। अब उसके बाद था कि ड्यू टू, जैसे ही उसने 2012 के अंदर, यानी कि 2012 के अंदर अगर ये सारी चीज़ें शुरू करी वेब एनालिटिक्स की, तो वहाँ पे क्या हुआ कि लोगों को लगा कि ये तो बहुत ही प्रोडक्टिव सॉफ्टवेयर है, तो इस प्रोडक्टिव सॉफ्टवेयर का यूज़ हम कैसे कर सकते हैं, हम अपनी वेबसाइट को ग्रो करने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। तो उसके कारण क्या हो गया, मार्केट में इसकी डिमांड जो है वो हद से ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई, और हद से ज़्यादा इंक्रीज़ होने के चक्कर में उसने क्या करा कि जो इसके साइन अप से, यानी कि जो न्यू यूज़र्स आ रहे थे उन सबको क्या कर दिया, सस्पेंड कर दिया इसकी लॉन्चिंग के एक हफ्ते बाद ही, यानी कि सिर्फ सात दिन तक इसकी जो है साइन अप्स चले और आठवें दिन से इसने उसको ब्लॉक कर दिया, यानी कि सस्पेंड कर दिया। अब आप आगे जाके इसमें जो है रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते थे। अब उसके बाद में क्या हुआ कि जो रजिस्ट्रेशंस थे उसका प्रोसेस एक नए पैरामीटर्स के साथ ये लोग लेके आए। उसमें क्या करा इन्होंने कि एक लॉटरी सिस्टम शुरू करा। लॉटरी सिस्टम यानी कि इन्होंने क्या करा कि इन्होंने कहा कि हम 100 रजिस्ट्रेशंस करेंगे सिर्फ, उन 100 रजिस्ट्रेशंस के लिए यूनिक कोड जनरेट कर दिए, और ये कोड वो वाया मेल लोगों को भेजने लगे कि जो लोग रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं उनको एक मेल कोड चला जाएगा मेल पे, और उस कोड को यूज़ करके वो रजिस्ट्रेशन कर सकता है। यानी कि रैंडम रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया कि जिसको गूगल कोड देगा उसी का रजिस्ट्रेशन होगा, अदरवाइज आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। ठीक है, तो यहाँ तक ये हुआ कि 2012 तक हमने इतनी सारी चीज़ें उसमें चेंज होते हुए देखी। अब जब हम आए 2011 में, जब मीन्स थोड़ा सा पीछे, उस टाइम पे क्या था कि वेब एनालिटिक्स में क्या क्या चीज़ें नई ऐड हुई थी जिसके कारण इतनी सारी डिमांड आई, वो थी कि उसमें मल्टीपल फीचर्स उसने डाल दिए। मल्टीपल फीचर्स यानी कि आप कस्टम डैशबोर्ड तैयार कर सकते हो, ठीक है, आप कस्टम रिपोर्ट तैयार कर सकते हो, और उसके अलावा डिफरेंट डिफरेंट उसके उसने आपको इसके लिए इंटरफेस प्रोवाइड करा दिए। तो इस वजह से ये एक यूनिक टूल हो गया उस टाइम में, यानी 2011 में एक यूनिक टूल हो गया जिसके कारण इसकी मार्केट में बहुत ही ज़्यादा डिमांड थी।
2012 में इस नए वर्जन को उन्होंने लॉन्च करा, जिसका नाम क्या रखा गया था, यूनिवर्सल एनालिटिक्स, यानी कि Google Analytics से ये किस में चेंज कर दिया गया, यूनिवर्सल एनालिटिक्स में। अब उसके बाद में अप्रोक्स अप्रोक्स ये मान के चलो कि अक्टूबर 2012 में इसका नाम यूनिवर्सल एनालिटिक्स आया था। उसके बाद में मार्च 2016 में इसको रिलीज करा गया, किसके नाम से, Google Analytics 360 के नाम से। और ये जो 360 था ये क्या था, सॉफ्टवेयर शूट, यानी कि अलग से एक एडिशनल सॉफ्टवेयर था जिसको आप यूज़ कर सकते थे अपनी जो वेबसाइट का एंटायर ट्रैफिक और एंटायर प्रोसेस था उसको रीड आउट करने के लिए। ठीक है, इसमें दो तीन चीज़ें और उसने ऐड करी थी, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, यानी कि जो आपका आर ओ आई कैलकुलेट करने का था वो प्रोसेस उसने ऐड कर दिया, और अदर मार्केटिंग इंडिकेटर्स भी इसमें डाल दिए। अब उसके बाद क्या हुआ कि Google Analytics का जो 360 था उसके मेन प्रोडक्ट क्या थे, उसके मेन प्रोडक्ट थे tag manager, Google analytics, optimize और data studio. उसके बाद सर्वेज था, एट्रीब्यूशंस आप उसमें ऐड कर सकते थे, और ऑडियंस सेंटर। ये बेसिक बेसिक टूल थे जो हम किसके अंदर पढ़ते हैं, Google Analytics 360 के अंदर ये। ठीक है, तो इनमें से कुछ आपने यूज़ करे होंगे, कुछ अगर नहीं करे हैं तो आप आगे जाके उसको यूज़ कर सकते हो। अब उसके बाद क्या था कि अक्टूबर 2017 में एक न्यू वर्जन Google Analytics का जो है वो अनाउंस करा गया, जिसको हमने बोला क्या, ग्लोबल साइट टैग। अब तक जो हम करते थे वो क्या करते थे कि एक कोड को उठा के वेबसाइट में डाल दिया, और जब भी हमें नई किसी चीज़ को इंस्टॉल करना होता था तो एक नया कोड डालते थे। बट यहाँ पे आके क्या हुआ कि यहाँ पे आके टैग सिस्टम शुरू हो गया कि हमें जो हमें जो है ये मान के चलिए कि टैग सिस्टम जब शुरू हुआ तो हमें just a minute, okay, so जब टैग सिस्टम शुरू हुआ तो उसमें क्या था कि आपने एक कोड जो है गूगल का जो वेबसाइट के रिक्वायर्ड प्लेस पे डाल दिया, उसके बाद में क्या था, उसी टैग के थ्रू आप मल्टीपल जो टैग्स हैं वो फायर कर सकते थे अपनी वेबसाइट के ऊपर। ठीक है, अब इसके बाद में 2018 जून के अंदर में कुछ थोड़े से चेंजेस इसमें आए, यानी कि Google marketing platform जो है उसने <laughs> ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट और एनालिटिक्स ब्रांड, ये दो चीज़ें उसमें ऐड करी। और इसमें जो फॉर्मर ब्रांड जो बन के आए हमारे सामने वो क्या थे, डबल क्लिक digital marketing और Google Analytics 360। तो ये वो टूल्स थे जो टू थाउजेंड में यानी कि 2018 तक हमने इतनी सारी चीज़ें इसमें चेंज कर ली थी कि गूगल जहां अर्चिन से शुरू हुआ था वहां वो Google Analytics 360 और double click mark digital marketing तक पहुंच गया था। ठीक है, तो यहाँ तक की क्या थी कि यहाँ तक सारी की सारी हिस्ट्री आपने पढ़ी, जिसमें क्या हुआ कि अगर हम एक फ्लो में उसको देखना शुरू करें कि इसने अर्चिन को एक्वायर करा, अर्चिन को एक्वायर करने के रीडिज़ाइन करा, रीडिज़ाइन करने के बाद में मल्टीपल टाइम्स में उसने उसको रीनेम करा, रीनेम के साथ उसमें मल्टीपल फीचर्स भी ऐड हुए, और लास्ट में इसने क्या करा कि टू मेजर प्लेटफॉर्म्स पे ला के उसको छोड़ दिया कि Google Analytics भी था और उसके अलावा डिजिटल सॉरी डबल क्लिक और Google Analytics 360, ये दो नई चीज़ें उसने मार्केट में ला दी। यानी कि 2018 तक आप इतनी सारी चीज़ों को पढ़ते हो। अब बेसिकली ये था कि भाई गूगल ने ये जो पूरा का पूरा सिनेरियो या पूरा का पूरा ये एक सॉफ्टवेयर या वेब सॉफ्टवेयर जो भी बनाया, इस सॉफ्टवेयर को हम अपनी वेबसाइट में यूज़ कैसे करते हैं और किस तरीके से ये उन सारी चीज़ों को ग्रैब करता है या कैसे कैसे उन सारी चीज़ों को एक्वायर करता है जिसको आप रीड आउट करते हो अपनी रिपोर्ट्स के अंदर। ठीक है, तो उसके लिए इसमें एक टर्म आती है जो है क्या है, ट्रैकिंग प्रोसेस। ट्रैकिंग का मतलब क्या होता है कि जहां भी कोई जा रहा है आप उसके पीछे पीछे जा रहे हो और उसको ट्रैक कर रहे हो, यही होता है। तो इसमें भी सेम होता है कि Google Analytics ने जब शुरुआत में शुरू करा था तो वो पेज टैग्स यूज़ करता था। पेज टैग्स क्या होते हैं कि हर पेज के अंदर आपने एक यूनिक टैग डाल दिया और गूगल जब भी आपका कोई यूज़र उस पेज टैग के थ्रू पास होगा तो Google Analytics को एक नोटिफिकेशन चली जाएगी कि यूज़र जो है यहाँ से पास हुआ। ठीक है, तो ये Google Analytics की जो ट्रैकिंग कोड था उसका पर्पस था। ये तो आपको पता होगा कि जीए टैग्स में आपको क्या मिलते हैं। जीए टैग्स में आपको दो कोड्स मिलते हैं जो आपको पर पेज पे और हेडर फुटर में आपको कहीं पे डालना पड़ता है, पता होगा, एक हेडर के अंदर एक बॉडी के अंदर। तो उन्हीं टैग्स की उन्हीं टैग्स को हम क्या बोलते हैं, पेज टैग्स। ठीक है, अब उसके बाद में क्या है कि आ, कुछ जावास्क्रिप्ट्स यूज होती हैं। ठीक है, और जावास्क्रिप्ट क्या होती हैं, जावास्क्रिप्ट जो होती हैं यूजर एंड पे होती है, यानी कि आपने एक वेबसाइट के पेज के अंदर में जावास्क्रिप्ट एक डाल दी, यानी कि वो जावास्क्रिप्ट का अब काम क्या है कि जैसे ही वेबसाइट लोड होगी यूज़र के एंड पे तो वो जावास्क्रिप्ट जो है वो रन होगी, और उस जावास्क्रिप्ट के रन होने के बाद में क्या होगा कि गूगल के ब्राउज़र में, सॉरी यूज़र के ब्राउज़र में जो जो चीज़ें मूव करेंगी या जो जो प्रोसेस कुकीज़ वहाँ से जनरेट होंगी, उन सारी कुकीज़ का डेटा जो है गूगल कलेक्ट कर लेगा डाटा कलेक्शन सर्वर पे, और उन कलेक्शन के थ्रू वो वेब बीकन यानी कि एक कीप बना के और आपको वो डाटा का फ्लो जो है वो दे देगा। यानी कि ये सारा का सारा गेम अब कहाँ पे चला गया, कुकीज़ पे।
कि अगर ये आपकी जावास्क्रिप्ट रन हो जाती है तो आपको कोई टेंशन नहीं है, फिर आपका डेटा जो है वो ग्रैब हो जाएगा। अगर किसी रीज़न से ये जो जावास्क्रिप्ट है वो रन नहीं होती है तो आपका डेटा जो है नहीं आएगा। ठीक है, तो अब आपको पेज टैग्स में, यानी कि मैं अगर बात करूं पेज टैग, पेज टैग में और आपका जावास्क्रिप्ट में, जो बेसिक सी चीज़ थी वो समझ आ गई होगी। ठीक है, अब उसके बाद में क्या है कि जो ट्रैकिंग कोड लोड है वो लार्जर जावास्क्रिप्ट है। ठीक है, और वेब गूगल का जो वेब सर्वर है वहाँ पे काफ़ी सारे वेरिएबल्स होते हैं, वेरिएबल सेट होते हैं, उन वेरिएबल्स को वहाँ पे लेके जाना। यानी कि अब एक चीज़ समझिए कि कोई भी एक जावास्क्रिप्ट है, ठीक है, उस जावास्क्रिप्ट में कोई ना कोई चीज़ तो पास होती होगी जिसके थ्रू इंफॉर्मेशन तुम्हें मिलती है। अब वो इंफॉर्मेशन क्या होती है कि वो इंफॉर्मेशन होती है ये वेरिएबल्स। अब वेरिएबल्स क्या हो सकते हैं? वेरिएबल हो सकता है नेम, वेरिएबल क्या हो सकता है? नेम हो सकता है। वेरिएबल क्या हो सकता है? वेरिएबल आपका सोर्स हो सकता है, मीडियम हो सकता है। तो इस तरीके से जो ये चीज़ें होती हैं ये क्या होती हैं, और ये सारी की सारी चीज़ें किसने हमारे लिए डिस्क्राइब करी थी? ये हमारे लिए डिस्क्राइब करी थी अर्चिन ने। यानी कि आज 2020 के अंदर भी हम इस अर्चिन की चीज़ को यूज़ करते आ रहे हैं। वो क्या था? वो था आपका यूटीएम पैरामीटर। अब यूटीएम पैरामीटर जो है वो क्या था? वो था अर्चिन ट्रैकिंग मॉड्यूल। अब अर्चिन ट्रैकिंग मॉड्यूल का मेन पर्पस क्या होता है? अर्चिन ट्रैकिंग मॉड्यूल का मेन पर्पस था कि कंटेंट आपके वेबसाइट का क्या है या उस वेब पेज का कंटेंट क्या है, मीडियम क्या है, सोर्स क्या है, आप किस कैंपेन के थ्रू उस डेटा को ग्रैब कर रहे हो। It means कि ये सारी चीज़ें आप किसके थ्रू फेच आउट कर रहे हो, वो आप फेच आउट कर रहे हो इसके थ्रू। यानी कि यहाँ तक तो आपकी वेबसाइट का जो है मेन यूआरएल है, अगर आप इसको ओपन करोगे तो ये ओपन हो जाएगा। बट उसके बाद में ये जो स्पेसिफिक कोड यहाँ पे ऐड करा गया है, इस स्पेसिफिक कोड को आप क्या बोलते हो? अर्चिन ट्रैकिंग मॉड्यूल। ठीक है, तो बेसिक सा प्रोसेस, दो चीज़ें आपको समझ आ गई कि आप किस तरीके से ट्रैफिक को ग्रैब करते हो, किस तरीके से आप उसको ट्रैक करते हो। तो यही मेन पर्पज है किसका, Google Analytics का। अब यहाँ पे ना कुछ लिमिटेशंस थी कि जो ये टैग आपने क्रिएट तो कर लिए, बट उसमें कुछ लिमिटेशंस आ गई कि जब मोबाइल की बारी आती थी कि मोबाइल पे जब आप इसको यूज़ करना चाहते थे तो वहाँ पे क्या हो रहा था कि जो कोड था वो सर्वर एंड पे चलता था, ठीक है। बट अगर ब्राउज़र ने सर्वर एंड के उस कोड को ब्लॉक कर दिया तो आप ट्रैफिक को जो है कैच नहीं कर पाओगे। यानी कि यहाँ से अगर आप बात करोगे कि ये यूज़र का मोबाइल है, यहाँ पे उसके ब्राउज़र ने उसको ब्लॉक कर दिया जावास्क्रिप्ट को, तो अब क्या होगा कि वो वेबसाइट को तो विजिट कर लेगा, बट आपका जो कोड है वो एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगा और आपके एनालिटिक्स के पास में कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो पास आउट नहीं होगी। अगर एनालिटिक्स को इन्फॉर्मेशन पास आउट नहीं होगी तो फिर वहाँ पे क्या आएगा आपके पास, एरर जो आएगा वो आएगा नो डेटा, और जब नो डेटा है तो फिर एनालिटिक्स का कोई यूज़ नहीं होगा, ठीक है। दूसरी लिमिटेशन क्या थी कि इसने डिफ़ॉल्ट आपको दिया हुआ है कितना, फाइव लाख रैंडम सैंपल सेशंस, ठीक है। तो ये एक लिमिटेशन है। इसके अलावा बाकी इसके यूजेस जो है वो आपके लिए फ्री हैं। अब उसके बाद में है प्रिवेसी, कि गूगल जो है जब यूज़र की वेबसाइट पे ये सारी चीज़ें ट्रैक करेगा तो वो क्या करता है कि वो उसकी लोकेशन यानी कि जियो लोकेशन को भी ट्रैक करता है, ओके, कुकीज़ को भी ट्रैक करता है। It means कि क्या हो गया वहाँ पे, प्राइवेसी जो है वो लीक हो रही है। और ये किस पैरामीटर्स के थ्रू है, जर्मन लीगल रिक्वायरमेंट्स के थ्रू। यानी कि जर्मनी ने जो है इसको बोला कि भाई जो आप इस तरीके से हमारे आईपी एड्रेस या हमारी लोकेशन जो जियो लोकेशन ट्रैक कर रहे हो ये तो हमारी प्राइवेसी के अगेंस्ट हो गया। तो उस वजह से क्या हुआ कि उसको कुछ फाइन भी पे करना पड़ा था। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये टर्म्स एंड कंडीशंस में आपको एग्री करनी पड़ती हैं कि हाँ अगर ऐसा कुछ होता है तो ये टर्म्स एंड कंडीशंस को मैं एग्री कर रहा हूँ, देन वो आपकी सारी जो इन्फॉर्मेशन है उसको फैच आउट कर सकता है, ठीक है। अब दूसरा प्राइवेसी का रीज़न क्या भी होता है कि मान लो गूगल इस प्रोसेस से जितना भी आपका डेटा है वो सारा का सारा ग्रैब करे और ग्रैब करने के बाद में वो किसी थर्ड पार्टी कंपनी को दे दे कि आप इस डेटा को यूज़ करके अच्छा खासा बिजनेस कर सकते हो, ठीक है। तो जो थर्ड पार्टी कंपनी को वो डेटा बेचेगा वहाँ से क्या होगा, उसको मुनाफा मिलेगा। तो इस मुनाफे से बचने के लिए उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगा दी गई थी कि ये लीगल रेस्ट्रिक्शंस है कि आप इस डेटा को कहीं भी यूज़ नहीं कर सकते, आप सिर्फ इसको यूज़ करोगे कहाँ पे, जो वेब एनालिटिक्स आपका है वहाँ पे उसको सिर्फ रीड आउट करने के लिए। तो कुछ काफ़ी सारी बाउंडेशंस इसके ऊपर हैं उस चीज़ को लेके, और जो लीगल कोड्स होते हैं इसको इसको फॉलो करना पड़ता है, ठीक है। अब उसके बाद में है थर्ड पार्टी सपोर्ट, यानी कि गूगल क्या करता है कि उसकी जो खुद की चीज़ें हैं यानी कि वेब एनालिटिक्स जो है उसकी परफॉर्मेंस वो किसके साथ भी देता है, वो आपका आईओएस के साथ भी देता है, वो आपका जो एंड्रॉयड है उसके साथ भी देता है, और उसके अलावा भी काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जिनके साथ ये सपोर्ट देता है। तो सपोर्ट जिसके थ्रू देता है वो क्या देता है आपका एपीआई के थ्रू, ठीक है। अब इस एपीआई के थ्रू जो सपोर्ट देता है उसमें आ, क्या होता है कि आपको फनल दे देगा, यानी कि आपको डेटा दे देगा और उस डेटा को यानी कि एपीआई के थ्रू आपको डेटा मिल गया और उस डेटा को जिस चाहे फॉर्म में आप रिप्रेजेंट कर सकते हो।
ठीक है, तो इस तरीके के कौन से ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जिनमें इसकी एपीआई यूज़ होती है? तो सबसे पहला है द मैनेजमेंट एपीआई। ठीक है, अब मैनेजमेंट एपीआई की जब आप बात करोगे तो ये है मैनेजमेंट एपीआई, फिर उसके बाद में कोर रिपोर्टिंग एपीआई है, फिर उसके बाद में एमसीएफ एपीआई है और रियल टाइम रिपोर्टिंग एपीआई। ये चार ऐसी एपीआईज हैं जिसको यूज़ करा जाता है डेटा रीड करने के लिए। ठीक है, अब यहाँ पे भी कुछ लिमिटेशंस होते हैं, तो वो सारे के सारे जब हम आगे पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर का करेंगे तो उस टाइम पे रीड आउट करेंगे। ठीक है, तो अब उसकी पॉपुलैरिटी की बात करी जाए कि Google Analytics की जो पॉपुलैरिटी थी वो काफ़ी वास्ट लेवल पे थी, यानी कि आप मान सकते हो कि अभी जो हमने डिस्कस करा था कि 2012 में जब इसको लॉन्च करा गया था और उसके बाद में इसकी सब्सक्रिप्शंस तक इन्होंने बंद कर दी थी, वो सिर्फ किस वजह से कि इसकी डिमांड मार्केट में बहुत ज़्यादा थी, और डिमांड है तो मीन्स पॉपुलैरिटी भी है। तो अराउंड 49.95 यानी कि अराउंड 50% लोग या 50% जो मार्केटर्स थे वो इसको यूज़ करते थे इनका मार्केटिंग शेयर एनालिसिस या वेबसाइट डेटा एनालिसिस करने के लिए। यानी कि अगर बात करें कि जो टॉप वन लाख वेबसाइट्स थी उस टाइम पे, वो वन लाख की वन लाख वेबसाइट्स जो है इसी टूल के थ्रू ऑप्टिमाइज करके और एलेक्सा रैंकिंग या गूगल रैंकिंग में आपको दिखती थी। ठीक है, 2012 के अंदर ये इसका यूजेज जो है वो 55% हो गया, यानी कि 10 में और 12 यानी दो साल के इस डिफरेंस में ये कितना हो गया, ये हो गया 55%, यानी कि फाइव परसेंट का एक्स्ट्रा इंक्रीज हो गया यहाँ पे। फिर उसके बाद में जब आप 2013 में जाओगे तो ये 66 हो गया। तो इस तरीके से इसकी पॉपुलैरिटी जो है वो डे बाय डे इंक्रीज होती चली गई, क्योंकि हमें जब किसी बिजनेस को हम रन कर रहे थे और वहाँ पे जब हमको इन्वेस्टमेंट लगा रहे हैं तो हमें उसका आरओआई चाहिए होता है। आरओआई के लिए हमें डेटा चाहिए होता है कि कौन यूजर हमारे बिजनेस में इंटरेस्टेड है, कौन नहीं है, उसको फिल्टर आउट कैसे करना है। वो सारा का सारा हम किसके थ्रू डेटा लेते थे, Google Analytics के थ्रू। ठीक है, तो ये इसका पॉपुलैरिटी लेवल था। अब उसके बाद में जो आपका Google Analytics है उसका एक स्लोगन है, get to know your customers. तो अभी तक हम जो चीज़ें डिस्कस करते आ रहे हैं वो क्या डिस्कस करते आ रहे हैं कि अपने कस्टमर्स के बारे में आप जान सकते हो कैसे, उनका डेटा रीड आउट करके, और उसी को क्या बोलते हैं, डेटा एनालिसिस। और ये किसके थ्रू होती है, जो भी डेटा हमने लिया है Google Analytics के थ्रू।
ठीक है, तो इट मीन्स कि इसका स्लोगन जो है वो हंड्रेड परसेंट फिट करता है इसके प्रोसेस को। और ये ऐसा कुछ इसका इंटरफेस मिलता है आपको, जो एनालिटिक्स का आपका इंटरफेस होता है उसमें आपका क्या है कि जो भी आपके ये हैं लेफ्ट हैंड साइड की जो ये पूरा है, इसमें आपके टूल्स डिस्क्राइब करे गए हैं, और जो राइट हैंड साइड में है उसमें आपने क्या करा हुआ है, उसमें आपने पूरा का पूरा डेटा रिप्रेजेंट करा हुआ है। ये दो पोर्शंस इसमें हैं, पहला ये, सेकंड ये, इसमें से आप जाके चेंज कर सकते हो अपने, और यहाँ पे आप उसका डेटा रीड कर सकते हो। ठीक है, सो बेसिकली जब से Google Analytics आया, कब एक्वायर हुआ और कैसा उसका इंटरफेस है, यहाँ तक की चीज़ें हमने यहाँ पे देख ली है। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। तो नेक्स्ट वीडियो जो होगी उसमें हम एनालिटिक्स के बाकी की चीज़ें जो रूट लेवल पे हैं वो सारी सारी डिस्कस करेंगे, और इस तरीके से डिस्कस करते हुए हम लास्ट तक जाएंगे कहाँ, जहाँ पे आज Google Analytics को यूज़ करा जाता है वहाँ तक। ठीक है, तब तक के लिए बाय बाय।